tomatoketchup खाने के स्वाद में चार चांद लगा देते हैं। कभी पकौड़े, सैंडविच, पिज्जा, बर्गर, पास्ता सभी में भरपेट ketchup का प्रयोग किया जाता है। इतना ही नहीं, जब कोई सब्जी अच्छी नहीं लगती है तो ketchup के साथ रोटी खाना पसंद करते हैं। लेकिन खाने में स्वाद बढ़ाने वाला यह ketchup सेहत के लिए हानिकारक है। दरअसल इसमें मौजूद इंग्रेडिएंट्स आपको बॉडी को अंदरूनी तौर पर नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि इसमें मौजूद शुगर, नमक, पेस्टिसाइड्स और अन्य तरह के इंग्रेडिएंट्स मिक्स होते हैं, जिसका हार्ट, किडनी, पाचन पर भी असर पड़ता है। आइए जानते हैं ketchup सेहत के लिए क्यों बुरा है। नंबर एक, हार्ट। टमाटर में मौजूद फ्रुक्टोज जो ट्राइग्लिसराइड नाम का एक केमिकल बनाता है और यह केमिकल का असर सीधे आपके दिल पर पड़ता है, इसीलिए हार्ट से संबंधित मरीजों को टमाटर ketchup का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही गलत लाइफ स्टाइल से भी कम उम्र में ही हार्ट के शिकार बहुत जल्दी हो जाते हैं। नंबर दो, मोटापा। दरअसल ketchup में फ्रुक्टोज की मात्रा बहुत अधिक होती है। इसका लगातार सेवन करने से आप चाहकर भी अपना वजन कम नहीं कर सकेंगे। आपको बता दें कि कुछ फलों में फ्रुक्टोज की मात्रा अधिक होती है। फ्रुक्टोज फलों से मिलने वाला शर्करा को ग्लूकोज में बदलने की प्रणाली है। फ्रुक्टोज के अधिक सेवन से इम्यून सिस्टम कमजोर होता है। नंबर तीन, एसिडिटी। ketchup में मौजूद इंग्रेडिएंट से हाई एसिडिटी, हार्ट बर्न और पेट से संबंधित समस्या बढ़ जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ketchup में एसिडिक नेचर होता है, जिससे पाचन क्रिया भी बिगड़ जाती है। अगर आप घर पर ताज़ा टमाटर की चटनी बनाते हैं तो उससे आपकी सेहत को नुकसान नहीं होगा। नंबर चार, किडनी की समस्या। जी हाँ, ketchup का सेवन करने से किडनी की समस्या हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यूरिन में कैल्शियम की मात्रा बढ़ जाती है, जिसका असर किडनी पर पड़ता है और स्टोन की समस्या उत्पन्न हो जाती है। नंबर पाँच, शरीर में एलर्जी। ketchup खाने का स्वाद तो बढ़ाता है, लेकिन आपको बीमारियों के चपेट में भी ले जाता है। दरअसल इसमें हिस्टामाइंस केमिकल पाया जाता है, जिससे किसी भी प्रकार की एलर्जी हो सकती है। साथ ही नॉन स्टॉप छींक और सांस लेने में भी दिक्कत होने लगती है।